देवली से ब्रजेश भारद्वाज की रिपोर्ट के अनुसार पाँच हजार रुपए की रिश्वत लेते एएसआई रंगे हाथों पकड़ा गया। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने देवली थाने में कार्यरत घूसखोर एएसआई सत्यनारायण मीना को पाँच हजार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया। घूसखोर थानेदार ने यह राशि परिवादी के मामले में करवाई कार्रवाई करने के एवज में मांगी थी। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक आहद खान के अनुसार प्रकरण को लेकर चेतन प्रकाश रैगर निवासी प्रताप कॉलोनी देवली ने एसीबी से शिकायत की, जिसमें बताया गया कि गत 27 अक्टूबर को देवली थाने में प्रकरण दर्ज कराया। उक्त प्रकरण के अनुसार पीड़ित के घर पर पूर्व सरपंच सहित कुछ लोगों ने तोड़फोड़ की थी। प्रकरण में अनुसंधान अधिकारी व एएसआई सत्यनारायण मीना कार्रवाई नहीं कर रहे थे। वही कार्रवाई के एवज में पंद्रह हजार रुपए की मांग की। इसमें पीड़ित ने घूसखोर एएसआई को दस हजार रुपए पूर्व में दे दिए, जबकि इसके बावजूद पाँच हजार रुपए की और मांग कर रहा था। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने शिकायत का सत्यापन किया तथा परिवादी ने बुधवार शाम रोडवेज बस स्टैंड परिसर में एएसआई को रिश्वत की राशि सौंपी। उधर इशारा पाते ही टीम ने एएसआई को पकड़कर जेब तलाश की तो उसमें रिश्वत की राशि मिल गई। घूसखोर एएसआई के पकड़े जाने के बाद थाने में हड़कंप मच गया। उक्त कार्रवाई में सहायक उप निरीक्षक नरेंद्र सिंह, हेड कांस्टेबल मोहम्मद जुनेद सहित शामिल थे। कार्रवाई के बाद एसीबी की टीम आरोपी एएसआई को अपने साथ ले गई। साथ ही प्रकरण से जुड़ी पत्रावली या अपने कब्जे में ले ली।